हुआ है है इस देटर लेक्राने में प्रेट हुआ है यह जो टेक्नोलोजी है जेनरेटिव एई-ई-ई यह काफी रीशन टेक्नोलोजी है तो इसका पहला big commercial project आया, वो last year, November ये December में आया, हमने around May, April, around end of May, early June लाँच किया था ये, और उसके बाद हमने इंडिया में उसका experiment करना शुरू कर दिया था, actually. तो जो initial जो test किया था हमने इंडिया में, वो students, teachers, professor के साथ किया था, लेकिन इन सारे project को enterprise grade बनाने में थोड़ा time लगता है, जिसे की बड़े-बड़े bank यूज कर सके, Uber यूज कर सके, city bank यूज कर सके, channel charter यूज कर सके, तो इसके लिए थोड़ा time लगता है, तो इसलिए जो हम हमने 5-6 महिना time लिया, क्योंकि उसको हम secure बना सके, जिसे की privacy maintain कर सके, जिसे की आपका data secure रह सके, और उसके बाद हमने 5 महिने के बाद release कर दिया, तो मेरे साब से जो है, 4-5 महिने का time लेना, जिसे की लोगों की privacy, security और इन सब को जो है, इन सब के ओपर time दिया जा सके, इन की लोग trust कर सके, कि उनका data secure रहेगा, data बाहर नहीं जाएगा, यह सारी चीज़े important है, तो इसलिए फ़ड़ा time लगा. तो यह product के पीछे, तीन important चीज़े हैं, पहली बात है कि, क्या की बहुत सारे लोग generative AI के उपर काम कर रहे हैं, लेकिन सबसे important चीज़ क्या है, कि privacy और security, कि क्या जैसे कि बड़े-बड़े bank, तो आप उनको data देते हैं, तो वो data बाहर नहीं भेज सकते, आप उनको उनके नहीं दे रहे हैं, तो उसका मतलब क्या है, कि अगर हमें उनको support करना है, तो हमको उनके infrastructure के अंदर रहके run करना होगा, data इंडिया से बाहर नहीं जाना चाहिए, data जो है, हर इंसान का उसके अंदर रहना चाहिए, आपका data किसी और के model को train करने में ने use किया जाना चाहिए, आपका data है, हम फुद train ना करें, उसके लिए होना चाहिए, यह सारी चीजें, privacy, security, enterprise control, यह सारी चीजें जो है, वो हम provide करते है, in addition to all the capability that you saw, वो important है, जो कि बाकी लोग का चाहिए, कि आप simple internet के ओपर question पूछ सको, तो वो जो है दे देगा, लेकिन वो data जो आपकी document के ओपर ह ही answer हो, तो वो सारी guarantee जो है, यह product देता है, तो यह जो product है, यह सारे languages में जो है available है, तो आपने अगर demo देखा, तो मैंने जो है, document English में था और सबाल गुजराती में पूछा, और document बराठी में था और सबाल अंग्रीजी में पूछा, तो यह एक अच्छी चीज किया है, इस particular product में कि आपका जो language का जो barrier है, इसको वो बिल्कुल खतम कर देता है, तो मैं बदाता हूँ, तो जो translation technology जो रही है इसके पहले की, वो क्या करते है, एक-एक sentence लेते हैं, और वो sentence को translation करते है, तो उसमें क्या है, कि आपके अगर कुछ गल्तियां हुई तो एक sentence में उगल्तिया जो technology है, वो पूरे concept को समझता है, बेस्ट उन पूरा input, जो सारा input दिया है अपने, या पूरे document को, और अगर वो समझ में आ गया, और उसके बाद आप answer कर रहे हूं, तो यह actually like, यह word-to-word translation नहीं कर रहा है, यह उस concept को समझ रहा है, जैसे कि आप मुझसे हिंदी में सवाल यह concept वैसा है, तो इसमें translate नहीं कर रहा है, इसमें क्या कर रहा है, कि आपके उसको समझ रहा है, और उसके बाद वो generate कर रहा है, और इस वज़ए से जो है, इसमें गलतियां कम होती है, और वो spelling mistake और वो सब जो input में है, वो output में नहीं आता, क्योंकि यह word-to-word translation नहीं कर रहा तो हमारा target यह है कि जितने भी industries हैं, जैसे कि banking, insurance, government, healthcare, इन सब को जो है, हम more efficient बना सकें, क्योंकि इन सब यह सारी जो चीजें है, यह generally किसको serve करती है, आप लोग को, अगर यह सारे लोग जो है, इन सब technology को इस्तेमाल करना शुरू करें, तो यह किसका फाइदा है, यह आप अगर loan के लिए apply करते हैं, अगर आपको loan पांच मिनट में बिले, रादर देन जो है, पांच हपते में, इस सब को फाइदा है, अगर आप जब insurance claim करते हैं, अगर तीन महीने के बजाए वो तीन दिन लगे, तो इस सब को फाइदा है, तो हमारा क्या goal है, कि to enable जितने भी organizations है वो सारा ये product use करके, सारी दुनिया को बहतर service दे सके, तो हम जो है, इस business में पिछले 7-8 सालों से हैं, अगर आप देखोगे, और हमारे ये सारी customers हैं, बहुत सारे customers हैं, इस पिछले 4-5 सालों के साथ काम कर रहे हैं, तो ये कोई ऐसा offer नहीं है, जो हम बंद करेंगे, क्या कि ये computer science में क्या है, आपको देखोगे, हर साल चीज़ें सस्ती होती जाती है, बाकी जगों, बाकी चीज़ों में हर साल कीज़ें महंगी होती जाती है, तो actually तो हमारा prize और हमारा product है, हर साल थोड़ा सस्ता हुआ है, ना की महंगा, तो, और मेरे साब से वो टरंड चलता रहे तो, लॉग इन करने के लिए आपको सरफ email और password के जरूरत है, बस, और तो वो बेशिकली क्या है, पहला 500 credit free है, उसके बाद हर question depending upon कितने page के ऊपर पूछ रहे हो, तो उसके लिए वो 8 ये 9 पैसे लगते हैं, साथ ये 8 पैसे पर question करें, लेकिन आप सोचो, कि आप जो है जिससे बड़ा सा legal document है, उसके ऊपर आप सवाल पूछ रहे हो, कि बताओ कि कि मुद्दा क्या है, 8 पैसा जो है, काफी सस्ता है, तो ऐसा नहीं है कि बहुत महंगा है, तो जो credit जो हम चार्ज कर रहे हैं, वो हर query के लिए बहुत ही कम है, तो इसे कि आपको सवाल पूछना है, कि इस चीज का सवाल बताओ, तो उसने जो इंटरनेट से सीखा है, उसके पर जवाब देता है, और ChatGPT बहुत ही अच्छा टूल है, उसमें जैसे गूगल सर्च आप करते हैं, तो इंटरनेट सर्च जाल देता है, लेकिन अगर आपको जो है, जैसे कि आपको जो है, प्रापरड़ी पेपर खरीद रहे हो, और उसने सारा प्रापरड़ी का जो है आप गूगल सर्च नहीं मिलेगा ना, कि इसमें क्या आप लोर के पास जाओगे, बोलोगे भाईया, मेरा पेपर पढ़ो और बताओ कि इसमें सब ठीक ठाक है या ने, तो इंस्टबेस क्या करेगा, आप इंस्टबेस को अपना प्रापरड़ी पेपर दोगे, वो आपके पेपर को पढ़ेगा, और उसके हिसाब से आंसर देगा, वो इंटरनेट का आंसर नहीं देगा, तो ये डिफरेंस है, क्योंकि हमारा क्या मानना है, कि इंटरनेट के लिए अच्छे तूल है, Google है, ChatGPT है, वो काफी अच्छे तूल है, लेकिन कोई ऐसा तूल नहीं बनाया तूल है, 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 तूल government, the feedback has been great and we are investing even more and more for all the existing customers. So, this feedback is from every place. Whether it's banking, insurance, government, healthcare, the feedback is good. So, Gemini, ChartGPT, all the tools are made on the internet data that you need to search for. And they will all be advanced. And we have our research team who has always been benchmarking with us as well. So, this field is the model that we keep changing every two weeks. So, if we look at AI Hub product, we keep changing every two weeks. Because this technology is changing very quickly. And it is necessary that our product will remain at the same level where the rest of the top class products are. There are mistakes. There are mistakes. How many percent of cancer should be done with this? Yes. Yes. Like if you even have a lawyer, you have to be able to do wrong. You have to do wrong. It doesn't mean that you do wrong. अगर आप किसी को टाइप करने बोलते हैं, वो ही मिस्टेक करते हैं तो हमने जो देखा है, टिपिकली जो है, जो इन जेनरल जो है, जो हमने जब बेंचमार्क किया है तो फर मोस्त बेसिक सफ लाइग, यह हुमन से जादा बहतर करता है, मतलब 97-98% लेकिन अच्छी बात किया है इसमें, कि अगर जो है, इसको कोई चीज नहीं आती है, तो यह आपको गलत अंसर नहीं देगा, यह बोलेगा कि भे, I cannot answer you this question because I don't have the data available, तो यह बोलेगा कि now, I gave up, and you have to do it yourself आपके डाकिमेंट यह आपका data को समझता है, और उससे आप जिस किसी भी language में सवाल पूछो, उसमें अंसर देता है, तो आजसे कोई translation नहीं करें, समझ रहा है चीजे, और उस answer basically, under the hood, क्या हो रहा है, कि it has a very deep understanding capability, and then being able to answer any question by default translation हो गया, तो आपको translation जैसा अलग रहा है, लेकिन, the capability क्या है, कि deep understanding of your content आप ते का है, आप यह बनाता है यह, हाँ, तो आजसे बोलोगे कि भाई, यह report पर हो, और मेरे लिए PowerPoint PowerPoint presentation बना, तो PowerPoint presentation बनाएगा, तो हमने काफी Indian organization से बात की, and we're very encouraged by seeing how many organizations want to be in the forefront of AI, सब लोग AI अपने business में लेना चाहते है, ताकि वो ज्यादा बहता customer service कर सके, उनका cost भी काम रहे, और नही नही चीजे दे पाए, तो वे सिंग लोट of excitement in India to adopt all of this, and Indian companies are going ahead of the curve, we think, we have all the right ingredients in India, we have the right people, we have the right technology, we have the right funding capabilities, तो फिर इंडिया के लिए तो you know, sky is the limit, and I think that we are excited to partner with Indian organizations to adopt AI I think AI hub, सबके लिए आप जिससे पूछ रहे थे, target audience, तो मैं ये बताऊंगा कि आज आप ही लोगों ने भार्षा के barrier को तोड़ता है, और organizations छोटे level के हो या बड़े level के हो, क्योंकि हम सारे security compliant हैं, आपके data को secure और safe रखते हैं, ये सब के लिए यूसफुल है, और जो आज के दिन में start-ups हैं, उनको अपने काम को automate करने के लिए, बहुत ही minimal technical expertise के साथ, वो अपने process को automate कर सकते हैं, जब जो भी document related हो, तो हम पुरे देश के start-up, students, media people, lawyers, सब को encourage करते हैं, कि आप एक वार AI Hub, try करिये, इस्तेमाल करिये, और feedback दीजिए, आपका काम इस से आसान होगा.